दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube चैनल AB TECH में। आज है 25 फरवरी 2023 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं। सबसे पहली अपडेट यहाँ पर देख सकते हैं, यूपी बोर्ड परीक्षाओं को लेकर के है। प्रयागराज में तीन परीक्षा केंद्रों के स्टैटिक मजिस्ट्रेट नपे, तीन बाह्य केंद्र व्यवस्थापकों पर भी गिरी गाज। बोर्ड सचिव का छापा, स्ट्रांग रूम की चाबी स्टैटिक मजिस्ट्रेट के साथ ही केंद्र व्यवस्थापक के पास भी पाई गई। यूपी बोर्ड परीक्षा में गड़बड़ी मिलने के बाद बोर्ड की तरफ से प्रयागराज के यमुना पार इलाके में तीन परीक्षा केंद्रों पर बड़ी कार्रवाई की गई है। तीनों केंद्रों के स्टैटिक मजिस्ट्रेट को हटा दिया गया। इसके पीछे बड़ा कारण इन केंद्रों में स्ट्रांग रूम की चाबी केंद्र व्यवस्थापकों के पास मिली, जबकि निर्देश था कि चाबी स्टैटिक मजिस्ट्रेट के पास रहेगी। तो ये देखिए, इस समय काफी बड़ी कार्रवाई हुई है इलाहाबाद में इन तीन सेंटरों पर। और इंटर में कल अंग्रेजी का पेपर था, तो इसमें करीब एक लाख इक्यानवे हजार छात्रों ने परीक्षा छोड़ दी। बात कर लेते हैं दूसरी अपडेट को लेकर के। तो देखिए, बताया गया कि निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण निर्धारण के लिए दोबारा हो रैपिड सर्वे। इस बाबत गठित आयोग के समक्ष जन राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों ने रखा अपना पक्ष। निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण निर्धारण करने के लिए बड़ी संख्या में प्रतिनिधियों एवं राजनीतिक दलों के सदस्यों ने दोबारा रैपिड सर्वे कराने की मांग की। इस बाबत गठित आयोग के सामने सदस्यों ने लिखित में अपना पक्ष रखा। आयोग के सदस्यों में पूर्व में हुए रैपिड सर्वे की रिपोर्ट भी मांगी गई। अगली अपडेट यहाँ पर है ANM नियुक्ति मामले को लेकर के। देखिए, लिखा है कि ANM का मामला सुप्रीम कोर्ट में, सीएमओ ने बांट दिए नियुक्ति पत्र। प्रदेश में सात हजार एक सौ नवासी महिला स्वास्थ्यकर्ता यानी ANM के नियुक्ति मामले में पेंच फंस गया है। मामला सुप्रीम कोर्ट में जाने के बाद प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का नियुक्ति पत्र वितरण से संबंधित कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया, लेकिन कई जिलों में कई जिलों के मुख्य चिकित्सा अधिकारियों ने गुपचुप तरीके से नियुक्ति पत्र बांट दिए हैं। इसकी भनक लगते ही महानिदेशालय ने कार्यभार ग्रहण करने पर रोक लगा दी है। वहीं गलत तरीके से नियुक्ति पत्र बांटने वालों के खिलाफ जांच के निर्देश भी दिए गए हैं। प्रदेश में करीब पंद्रह हजार से अधिक ANM के पद खाली हैं। लोक सेवा आयोग की ओर से मई में परीक्षा कराई गई और छह अगस्त को परिणाम जारी किया गया। इसी बीच मामला हाईकोर्ट चला गया, वहां से सरकार को राहत मिली। राज्य सरकार ने सात हजार एक सौ नवासी महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता को नियुक्ति पत्र जारी करने की सूचना तय कर जारी कर दी थी। तय हुआ कि इक्कीस फरवरी को लोक भवन में मुख्यमंत्री जी इसका जो है नियुक्ति पत्र बांटेंगे। ठीक है, इन्हें प्रधानमंत्री का संदेश भी सुनाया जाना था। इसी दिन जिलों में समारोह भी आयोजित कर नियुक्ति पत्र देने की योजना थी, लेकिन 20 फरवरी के देर शाम पता चला कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगा दी गई है। ऐसे में सरकार की ओर से नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया।
अगली अपडेट यहाँ पर है नीट पीजी को लेकर के। देखा कि नीट पीजी 2023 परीक्षा स्थगित करने की मांग पर एनबीए से जवाब तलब। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को नीट पीजी 2023 परीक्षा को तीन महीने के लिए स्थगित करने की मांग वाली याचिकाओं पर राष्ट्रीय परीक्षा बोर्ड से जवाब मांगा है। याचिकाएँ परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी डॉक्टरों ने दायर की है। जस्टिस एस रविंद्र भट्ट और जस्टिस दीपांकर दत्त, दत्ता की पीठ ने एनबीए की ओर से पेश एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ऐश्वर्या भाटी से याचिकाकर्ताओं के उठाए मुद्दे के समाधान पर विचार करने को कहा। अगली अपडेट यहाँ पर देखिए कि पायलट समेत 5100 लोगों की भर्ती करेगा एयर इंडिया। टाटा समूह की विमानन कंपनी एयर इंडिया इस साल पायलट समेत इक्यावन सौ लोगों को भर्ती करेगी। कंपनी ने शुक्रवार को कहा कि कुल भर्तियों में पायलट की संख्या 900 होगी, वहीं बयालीस सौ केबिन क्रू को भी नौकरी दी जाएगी। कंपनी ने कहा कि मई 2022 से फरवरी 2023 के बीच उसने 1900 केबिन क्रू की भर्ती की थी। कंपनी ने हाल में 470 एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दिया है, वो आगे भी बड़ी संख्या में भर्ती करेगा। जो भी अभ्यर्थी केबिन क्रू या पायलट बनने के इच्छुक है तो एयर इंडिया की तरफ से यहाँ पर देखिए आपको भर्तियाँ देखने को मिलेंगी इसी साल। अगली अपडेट यहाँ पर डीपीएड को लेकर के कि डीपीएड में चयन को शारीरिक दक्षता परीक्षा 10 मार्च से diploma in elementary diploma in physical education यानी डीपीएड प्रशिक्षण 2022 में चयन के लिए विकल्प के आधार पर मेरिट वरिष्ठता क्रम और दक्षता मापन 10 मार्च से शुरू होगा। यह प्रक्रिया 13 मार्च तक चलेगी। मेरिट सूची में चयनित पुरुष अभ्यर्थियों का शारीरिक दक्षता मापन एवं साक्षात्कार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर राज्य विश्वविद्यालय राज्य विद्यालय क्रीड़ा संस्थान स्टेडियम अयोध्या में होगा। महिला अभ्यर्थियों के लिए यही प्रक्रिया राजकीय महिला शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय प्रयागराज में करवाई जाएगी। पीएनपी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि डीपीएड प्रशिक्षण के लिए ऑनलाइन आवेदन लिए गए थे। अगली अपडेट यहाँ पर देखिए कि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पद का स्किल टेस्ट 13 मार्च को है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पद पर क्वालिफाई होने वाले अभ्यर्थियों के लिए स्किल टेस्ट का कार्यक्रम जारी कर दिया है। 13 मार्च को होने वाले स्किल टेस्ट के लिए केंद्र इलाहाबाद इन्फोटेक चक दाऊद नगर नैनी को केंद्र बनाया गया है। सुबह की पाली में यहाँ से यहाँ रोल नंबर तक के अभ्यर्थियों को साढ़े नौ से साढ़े नौ बजे रिपोर्ट करना होगा और इवनिंग में ये अभ्यर्थी यहाँ पर रहेंगे। आप स्क्रीन पर रोल नंबर देख सकते हैं। अगली अपडेट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर UP SI को लेकर के अपडेट है कि 9055 नवनियुक्त उपनिरीक्षकों को कल मिल जाएंगे नियुक्ति पत्र।
मुख्यमंत्री 26 फरवरी को इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में आयोजित समारोह में नवनियुक्त उपनिरीक्षकों को नियुक्ति पत्र प्रदान करेंगे। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने वीडियो संदेश के माध्यम से शुभकामनाएं देंगे। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड ने दरोगा भर्ती दो हज़ार इक्कीस बाईस संपन्न कराई, जिसमें उप निरीक्षक और समकक्ष के पदों पर नौ हज़ार पचपन अभ्यर्थियों का चयन हुआ। इनमें 1805 महिला अभ्यर्थी शामिल थी। ये यूपी पुलिस की अब तक की सबसे बड़ी दरोगा भर्ती है। लखनऊ में आयोजित मुख्य समारोह में लगभग तेरह सौ नवनियुक्त उप निरीक्षकों को बुलाया गया है। UP SI के अभ्यर्थियों को कल जो है नियुक्ति पत्र वितरित होंगे। इसकी नोटिस पहले ही जारी कर दी गई थी। बात कर लेते हैं सीयूईटी को लेकर के। लिखा है कि विद्यार्थी अब मुफ्त में भर सकेंगे सीयूईटी यूजी का फॉर्म। विश्वविद्यालयों के स्नातक पाठ्यक्रम में दाखिले के लिए आयोजित होने वाली परीक्षा सीयूईटी में आवेदन के लिए छात्रों का अब साइबर कैफे का चक्कर नहीं लगाना होगा। उनकी मदद के लिए देश भर में हेल्प सेंटर खोले जाएंगे। यह मुफ्त रहेगा। वहां जाकर कोई भी छात्र ऑनलाइन आवेदन कर सकेगा। इन सेंटरों की सूची जल्द ही नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ओर से जारी की जाएगी। यूजीसी के अध्यक्ष एम जगदीश कुमार ने शुक्रवार को ट्वीट कर ये जानकारी दी। साथ ही बताया कि इससे ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले छात्रों को सुविधा मिलेगी। इन छात्रों को अभी तक सीयूईटी यूजी के लिए आवेदन करने के लिए साइबर कैफे जाना पड़ता था, वहां चक्कर लगाना पड़ता था। उन्होंने बताया कि इन सेंटरों की पहचान कर ली गई है। इन सभी सेंटर पर एक टेक्निकल स्टाफ भी रहेगा जो छात्रों को ऑनलाइन आवेदन के दौरान पूरी मदद करेगा। आपको बता दें सीयूईटी यूजी के लिए 9 फरवरी से आवेदन प्रारंभ है और 12 मार्च आवेदन करने की लास्ट डेट रखी गई है। इसके तहत देश के सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों सहित सौ से ज्यादा विश्वविद्यालयों में ग्रेजुएशन में एडमिशन दिए जाएंगे। देखो अगली अपडेट यहाँ पर है कि विश्वविद्यालयों से निकल रही बेरोजगारों की फौज, भारत के महानियंत्रक एवं लेखा महालेखा परीक्षक रिपोर्ट में खुलासा। उत्तर प्रदेश के राज्य विश्वविद्यालयों और उनसे संबद्ध महाविद्यालयों से बेरोजगारों की फौज निकल रही है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट में खुलासा हुआ है। लेखा परीक्षा वन बाकी मोहन बी के मोहंती ने शुक्रवार को उच्च शिक्षा के परिणामों के निष्पादन लेखा परीक्षा पर रिपोर्ट मीडिया के समक्ष प्रस्तुत की। बताया कि लखनऊ विश्वविद्यालय और महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाराणसी के साथ इनसे संबद्ध 10 महाविद्यालयों के विस्तृत लेखा परीक्षा में बात सामने आई कि यहाँ से पढ़ लिख कर निकलने वाले छात्र छात्राएं रोजगार की दौड़ में पीछे जा रहे हैं। इसका कारण कई सारे बताए गए, जैसे कि नक मानक विहीन कॉलेजों को मान्यता दी गई है और भी कई सारी चीजें यहाँ पर है। तो फिलहाल इसको डिटेल से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं।
अगली देखिए महत्वपूर्ण अपडेट है कि छह संस्थाएं युवाओं को दक्ष करने में फेल, कार्रवाई के लिए भेजा पत्र। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल विकास योजना के तहत प्रदेश में प्रशिक्षण प्रदाताओं की ओर से गरीब छात्रों को फीडर समेत विभिन्न ट्रेड प्रशिक्षण देने में लापरवाही व सरकारी धनराशि का सही उपयोग नहीं करने के मामले एक बार बड़ी कार्रवाई की पहल हुई है। तो छह संस्थाएं ऐसी हैं जो कौशल विकास योजना के नाम पर बच्चों को सही से ट्रेनिंग वगैरह नहीं दे रही हैं, इन पर कार्रवाई की गई है। तीन संस्थाएं काली सूची में डाल दी गई हैं और तीन का लक्ष्य शून्य करने की सिफारिश यहाँ पर की गई है। तो आप जानते ही होंगे कौशल विकास योजना में क्या हो रहा है, सरकारी पैसा आ रहा है, बच्चों को ट्रेनिंग वगैरह कुछ भी नहीं दी जा रही है, तो इन्हीं पर एक कार्रवाई की गई है। यहाँ पर देखो एक अपडेट और है कि विश्वविद्यालयों में वर्षों से नहीं बदले कोर्स, कैसे मिलेगी नौकरी। काशी विद्यापीठ और लखनऊ विश्वविद्यालय से हर साल निकलते हैं साठ हजार विद्यार्थी, लेकिन नौकरी एक हजार को भी नहीं मिलती। इसका कारण है कि जो यहाँ पर कोर्सेज वगैरह चल रहे हैं वो मानक के अनुरूप नहीं है। ऐसे कोर्स नहीं है जहाँ से विद्यार्थियों को रोजगार में सफलता हो, उन, उनका कुछ लाभ हो। ठीक है, आप लोग जानते हैं कि समय बदलता जा रहा है तो मानक के अनुरूप नए नए कोर्स भी लॉन्च होने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। वर्षों से कोर्स में कोई बदलाव नहीं किया गया है, वही घिसे पिटे कोर्स चलाए जा रहे हैं। इस वजह से जो है रोजगार जो है अभ्यर्थियों को कम मिल पा रहा है। इसी के बारे में पूरा ये आलेख यहाँ पर दिया गया है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।